तो गाइज सबसे पहले आपको अपने प्रोफाइल में आ जाए ना यहाँ पे थ्री लाइन वाला उप्शन देखने को मिल जाएगा उपर में थ्री लाइन वाला उप्शन पर किलिक करना है सेटिंग प्राएं प्रेवैसी का उप्शन सबसे उपर में है आपको देखने को मिल जागा तो सेटिंग प्रेवैसी पी क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर में आपको एकाउंट सेंटर का संदीक जाएगा उस-पर कर देना क्लिक करने के बाद over तो आपन होने में थोरा सा टाइम लेगा ठीक है तो आपन होड़ा है तो यहां पर आपको प्रस्टनल डीटेल का ओप्षन एकाउंट सेटिंग में देखने को मिल जाएगा प्रस्टनल डीटेल के क्लिक करना प्रस्टनल डीटेल पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको एकाउंट ओनर्सिप और कंट्रोल का ओप्षन नीचे में देखने को मिल जाएगा उस पर क्लिक करना उसके बाद आपको इस्टाग्राम वाले ओप्षन पर क्लिक करना आपका जो क्रूफाइल वाल ओप्षन था और यहां पर दो ऑप्षोन आ जाएगा डीअक्टिवेट और डिलीट एककांट का तो आपको निछे डिलीट एककॉंट पे क्लिक करना और उसके बाद यहां पर आपको को आपके एक का रीजन पूछा जाएगा कि आप क्यों डिलीट कर रहा तो इस में से आप कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकता है उसके बाद यहां पर कंटीनिउ वाले उप्शन पर क्लिक करना यहां पर option बहुत सारा दिया गया लेकिन इन सब में से किसी को ब चूज नहीं करना यहां पर आपको कंटीनिू वाले उप्शन पर simply directly click कर देना ठीक है उसके बाद आपको account का password मांगा जाएगा तो आपका account का जो भी password है वो यहाँ पर type कर देना टाइप करने के बाद continue वाले बटन पर आपको click करना उसके बाद delete वाला option आएगा delete account का तो delete account वाले option पर click कर देना आपका account simply delete हो जाएगा डिलीट होने के बाद आपका जो account होगा वो automatic आपके instagram एप शेयर जाएगा उसके बाद आपका दूसरा account यहाँ पर देखने को मिल जाएगा आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके चनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिजेगा मिलते हैं नेक्स प्रीव नेट अपके साथ तब तक के लिए take care and bye bye